प्यारे बच्चों सूप्रभाब कैसे हैं आप सब आशा करती हूँ कि आप सब घर पर सुरक्षित होंगे प्यारे बच्चों आज हम हिंदी की कक्षा में संग्या यानि नाम वाले शब्द का अभ्यास कारिया करेंगे तो open your हिंदी grammar book and open page number 30 लेट्स टार्ट आउ शुरू करते हैं चित्रों को देखकर सही शब्द चुनो और लिखो जो है यह फिलप्स के साथ में ही यानि डैश के साथ में ही कुछ चित्र भी दिये गए हैं उसको देखकर आपने क्या लिखना है सही शब्द लिखना है ठीक है नीचे आपको option भी दियोंगे उसमें से आपने चुनना है और लिखना है फर्स्ट के आए बेटा डैश पूर्व दिशा से निकलता है अब आपने बताना है कि पूर्व दिशा से क्या निकलता है फर्स्ट है सूरज, चांद, तारा और बादल अब क्या निकलता है सूरज निकलता है चांद निकलता है तारा या बादल क्या निकलता है पुर्वदिशा से सूरज क्या निकलता है सूरज सूरज पे देखो सही का निशान लगाएंगे और यहाँ पे जो है वो राइट करेंगे आप सूरज क्या लिखेंगे सूरज ओके next है मेरा डैश बहुत सुन्दर है अब मेरा आप देखो ये किसीज का चित्र दिया हुआ है ये एक घर का चित्र दिया हुआ है हना तो यहाँ पर देखो क्या option दे रखें है स्कूल, घर, गली और मैदान क्या है ये स्कूल, घर, गली और मैदान किसीज का चित्र है ये घर का चित्र है हना तो मेरा घर बहुत सुन्दर है तो यहां लिखेंगे बेटा घर मेरा घर बहुत सुन्दर है मुझे डैश का फूल अच्छा लगता है अब मुझे डैश का फूल अच्छा लगता है अब देखो यह बेटा किस इसका फूल दे रखा है यह कमल का यह गुलाब का फूल है किस इसका है यह फर्स ओप्शन है चमेली कमल गुलाब और क्या है कागच किस इसका चित्र है यह यह गुलाब का फूल का चित्र है तो यहां पे गुलाब पे आप क्या करेंगे सही का निशान लगाएंगे और यहां पे आपने क्या लिखना है गुलाब ओके नेक्स्ट है बेटा पिता जी कल डैश लाए अब देखो यह क्या बना हुआ है यह गुबारे बने हुए मिन्स बैलून बने हुए है न तो इसका अप्शन के दे रख है गुबारे खिलोना दुकान या घर क्या लाए थे पिता जी कल गुबारे तो यहाँ पे सही का निशान लगाना है और यहाँ पे क्या लिख दो गया गुबारे पिता जी जो है वो कल क्या लाए थे गुबारे लाए थे ओके नेक्स्ट है बेटा दो-दो संग्या शब्द लिखने है मतलब मैं आपको कोई भी चीज का नाम होता है ना वो क्या होता है हमारा संग्या शब्द हो जाता है ठीक है आपने संग्या शब्द के नाम लिखने है आप जैसे मित्रों के नाम में सा आपने अपने फ्रेंड के नाम लिखने है ठीक है जैसे आप फ्रेंड में जैसे लड़क सकते हैं राकेश दो रहा रहा है है और उस consig निक विश्या ने bod你 mongoga और यह प्रूंपट में तो यह रहा है उसके जगह कोई और पी राइट कर सकते हैं फलो अब फलो के नाम में अब फल आपको पता हिए कितने सारे फल होते हैं में फ्रूट्स होते हैं आम और फ्रूट कौन कौन से होंगे जैसे केला है सेब है संतरा है अमरूद है कुछ भी लख सखते हो जैसे आम तो इसमें दिया हूँ है इसके अलावा आपने दो लिखने हैं बेटा क्या लिखोगे जैसे अब आपने आपे लिख दीया सेब और कैला सेब और कैला ठीक है नेक्स्ट है बेटा आप सबजीों के नाम । 스स्पजीं के नाम वे आपने क्या लिखना है बेटा जैसे अब आलू है सब्जी और क्या होती है क्या होती है बेटा सब्जी बैंगन हो गया प्यास हो गया टमाटर हो गया और भी बहुत सारे नाम होते हैं ठीक है ना तो अब यहां पर क्या लिख दोगी टमाटर है और क्या लिखेंगे अब गीया हुता है पेठा भी होता है और तोरी भी होती है न जो आप सिस्नल जो है वो लेते हैं सबुद्जी आंस तो यहां पर क्या लिख हो कि आप मैंगन मर्ची से कोई भी लेक सकते हैं बेटा फिर इसके बाद एक इमारत की के नाम जैसे इसमें दे रख है लाल किला आप कहीं पे भी गए हो आपने कोई भी इमारत देखे है कोई भी बिल्डिंग उसका नेम है जो फेमस हो ठीक है वो आपने राइट करने है जैसे लाल किला हो गया और क्या कर सकते हो आप इंडिया गेट कर अपने जैसे इंडिया गेट ही और यहां पर लिखते हैं जैसे ताज महल जो उड़ सकते हैं तोटा चडीया पक्षी है ना तो आप और भी नाम लिख सकते हैं दिल्ली नाम में जैसे गोहना भी प्लेस का नाम है आप रहते हैं गोहाना में आपका स्कूल है गोहाना और क्या लिए सकते हैं पानीपत रहोतक है ना जैपूर सभी यह क्या है एक लिसिस के नाम है ओके नेक्स पेश पेड़ा चित्रों को पहचानकर उनके नाम लिखने आपने ठीक है चित्रों को पहचानकर यहां पर दिया गए हैं और उसका पैचान कर अपने उसका नेम के चीत्र है यह किस चित्रा cats चित्रा यह है धयान umn यह ज आप ध्यान से यह घर का चित्रा है Sugival फ़चिक क्या है उपवन क्या है वपवन क्या लिखोगे उपवन क्या लिखोगे उपवन पर वन, next क्या है वेटा, जैसे यह दे रखा है, तोता, गचित्र हैं, तो हहाँ पर लिखोगे आप, तोता ओके, next है वेटा, अब यह किस्टिच का चित्र हैं, यह एक खर गोश का चित्र है है ना तो राइट ये खर गोश खर गोश ठीक है खर गोश नेक्स्ट बेटा ये क्या है एक मुर्गी है ना मुर्गी का चित्र है तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे मुर्गी अब बेटा नेक्स में देखो क्या कह रहा है कि संग्या शब्द को पहचान कर लिखो संग्या शब्द को 나와 आपने नीचे राइट करने है जब से पहले है बेटा गोतम ठीक है तो गोतम किसी व्यक्ति का नाम है हना, तो यहाँ पर लिख देंगे है गोतम नेक्स है बेटा, उपवन अब उपवन क्या है, किसी एक प्लेस का नाम है, हना तो यहाँ पर लिख देंगे हैं, उपवन नेक्स है बेटा, चलो चलो ना तो कोई व्यक्ति का नाम है ना कोई स्थान का नाम है मिंस जगा का नाम है और ना ही कोई वस्तू का नाम है चलो कोई चीज नहीं है तीक है इसको हम नहीं लिखेंगे फिर अच्छा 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 भी कोई भी ना तो कोई व्यक्ति का नाम है, ना कोई वस्तू का, ना कोई स्थान का, है ना, कोई भी चीज का नाम नहीं है, उन्हें, नेक्स्ट है बेटा, उन्हें, उन्हें बेटा, कोई भी शब्द नहीं है, है ना, ना तो किसी व्यक्ति का नाम है, ना कोई वस्तू का, ना ही, कोई स ठीक है अब देखो यह अगर artificial है गुडिया तो एक वस्तु का नाम ही जगा क्योंकि आपके पास जो खेलने वाली गुडिया होती है ठीक है और वैसे ही अगर किसी लड़की का नाम है तो यह व्यक्तियों के नाम में आ जाएगी ठीक है तो यहाँ पर क्या write कर देंगे गुड सचिन ठीक है यहाँ पर हमने क्या लिख दिया है सचिन नेक्स्ट है बेटा जल्दी जल्दी भी कि नहीं कोई व्यक्ति का नाम है ना कोई वस्तु का नाम है और नहीं कोई जगा यानि स्थान का नाम है फिर है गाजर गाजर तो एक हम गाजर खाते है ना लाल कलर की होती है रेड कलर की होती है न अब और ये सम जर्दियों में आती है ठीक है और गाजर गाजर भी एक बस्तू का नाम है तो यहाँ पर क्या लिख देंगे हम गाजर नेक्स्ट है बेटा घर घर भी घर भी किसी चीश का नाम है तो यहाँ पर क्या लिखेंगे है घर फिर नेक्स्ट है कुरसी कुरसी भी किसी चीश का नाम है ठीक है कोई बस्तू होती है उसका नाम ही है न कुरसी ठीक है जिस पर आप बैटते हैं उसके बाद फिर है अंगूर पंगूर भी आएगा बेटा, प्योंकि ये क्या है, हमारा फल है, है ना, फलों के नाम में आता है, इसको, इसको तो बेटा, किसी में भी नहीं आता ना, कोई विक्ति, नवस्तू, इसका कोई भी नेम नहीं होता, सियार, सियार, सियार जो होता है, क्या है एक, पशू है ना, ठीक है, तो पशू के नाम में आता है, यहां लिखोगे सियार, ओके, नेक्स्ट है, आपकी, आपकी, आपकी में भी कोई वस्तू, विक्ति का, कुछ भी नाम नहीं है, जैसे फिर दे रख है, मेरा, इसमें भी कोई ने अना कोई विक्ति का नाम है ना, कोई वस्तू का, कुछ भी नहीं है बेटा, फिर दे रखा है, आप, आप में भी कोई व्क्ति वस्तू का खुछ भी नाम नहीं है, तो यह हम राइट नहीं करेंगे, ठीक है बेटा, next page open करते हैं next page में है बेटा अपना परीचे दो तथा अपने अपना परीचे दो तथा अपने परिवार का चित्र चिपकाओ means जो बेटा यह आपको space दिया गया है यहाँ पे आपने पूरी family की जो है पिक जो है वो paste करनी है ठीक है मिन्स आपने पूरी family का एक photo यहाँ पर लगाना है ठीक है और हर बच्चा जो है वा अपना परीचे यहाँ पर लिखेगा ठीक है जैसे अब मेरा नाम डैश है तो जो आपका नाम है न बेटा वो आप इसमें फिल करेंगे फिर मेरी माता जी का नाम डैश है जो आपकी मम्मी का यानि आपकी मदर का नेम है वो यहाँ पर राइट करेंगे नेक्स्ट है मेरे पिता जी का नाम अगर मेरे पिता जी का जो आपके पिता जी का नेम है बेटा वो यहाँ पर राइट करना है आपको next है मेरे भाई या बहन का नाम dash है आपके जो भाई का या बहन का आपका भाई है तो आपका भाई का नाम लिखोगे अगर आपकी बहन है तो आप अपनी बहन का नाम लिखोगे यहाँ पर फिर उसके बाद है का मेरे विधाले का नाम डैश आप विधाले का नाम तो सबका सेम है तो यहाँ पे आप सब क्या लिख देंगे ओम पब्लिक स्कूल क्या लिखेंगे ओम पब्लिक स्कूल मेरे विधालय का नाम ओम पब्लिक स्कूल है उसके बद फिर मेरे मित्र का क्या नाम है मिन्स आपके फ्रेंड का क्या नेम है जो भी जिसका भी जो friend है आप अपने friend का name लिख सकते हैं मेरे कुट्टे का क्या नाम है तो बिटा अगर आपके पास जोगी है तो आप यहाँ पर उसका name लिख देना अगर नहीं है तो आप यहाँ पर cross का sign लगा देना ऐसे ठीक है और कुट्टे का नाम अगर आप लिखना चाहते हो तो आप लिख भी सकते हो otherwise इसको ऐसे भी कट सकते हो ओके बिटा